Hello everyone, welcome back to my channel. Hope you all are doing well. और आज मैं आपके साथ क्विक एंड इजी recipe में शेयर करने जा रही हूँ no oil chilli paneer recipe. और सबसे इम्पॉर्टेंट इसमें मैंने सिर्फ वन टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर का यूज़ किया है पूरी Recipe को बनाने के लिए।
इस Recipe
को आप प्री प्रिपेयर करके भी रख सकते हैं, क्योंकि मैंने तो Lunch टाइम में ही इसकी प्रिपरेशन कर दी थी और Dinner टाइम में मैंने इसे सर्व किया है। तो मैं आपको बताती हूँ यहाँ पर हमें किन इंग्रेडिएंट की ज़रूरत लगेगी। यहाँ पर मैंने एक खाली बाउल लिया है, उसमें मैंने हाफ टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर डाला है। और कॉर्नफ्लावर आपके पास जो भी अवेलेबल है आप कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर अल बेकर का यूज़ किया है। हाफ टेबल स्पून डालने के बाद मैंने हाफ टेबल स्पून और डाला है, तो मीन्स टोटल आपको वन टेबल स्पून का यूज़ करना है कॉर्नफ्लावर में। उसके बाद यहाँ पर मैंने one fourth table spoon black pepper का यूज़ किया है। आप अपने अकॉर्डिंग स्पाइस को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पर वन टीस्पून मैंने पिंक सॉल्ट का यूज़ किया है। सॉल्ट आप कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग। उसके बाद यहाँ पर मैंने टू टीस्पून जो है ginger garlic green chilli paste use किया है और थोड़ा सा पानी यहाँ पर यूज़ किया है इसे एक अच्छा सा लिक्विड बनाने के लिए, ताकि हमारा जो Paneer है वो इसमें अच्छे से मैरिनेट हो जाए। यहाँ पर Paneer के क्यूब्स मैंने काट लिए हैं। Paneer का क्यूब्स का शेप आप अपने अकॉर्डिंग जैसा रखना चाहें आप उसे रख सकते हैं। उसके बाद हम इन सारे इंग्रेडिएंट को अच्छे से मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद हम इसे एक अलग बाउल में शिफ्ट कर देंगे, क्योंकि ये बाउल थोड़ा बड़ा था तो मैंने इसे छोटे बाउल में शिफ्ट कर दिया ताकि अच्छे से वो मैरिनेट हो जाए। और उसके बाद हम इसे क्लीन फॉइल से अच्छे से रैपिंग करके फ्रिज में रख देंगे। आप इसे अगर मॉर्निंग में बना रहे हैं तो ओवरनाइट रख सकते हैं और अगर इवनिंग में बना रहे हैं तो मॉर्निंग में रख सकते हैं। टू थ्री आवर्स के लिए आपको इसे मैरिनेट करना है। मैं यहाँ पर Paneer को रोस्ट कर रही हूँ एयर फ्रायर में। अगर आपके पास एयर फ्रायर अवेलेबल नहीं है तो आप इसे ओटीजी या माइक्रो में भी कर सकते हैं। अगर वो भी अवेलेबल नहीं है तो सिंपली आप इसे डोसा तवा जो अपना होता है नॉन स्टिक या नॉन स्टिक पेन जो भी आपके पास अवेलेबल है आप उस पर इसे रोस्ट कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने एयर फ्रायर में सबसे पहले उसे प्री हीट करने के लिए थोड़ा सा घी का यूज़ किया था। उसके बाद मैंने इसे रोस्ट किया और यहाँ आप देख सकते हैं कि वो बहुत अच्छे से रोस्ट हो गया है। यहाँ पर मैंने एक नॉन स्टिक कढ़ाई ली है। कढ़ाई को मैंने पहले से थोड़ा सा घी से ब्रश किया है और उसके बाद उसमें हाफ टी स्पून मैंने जो है बटर का यूज़ किया है।
यहाँ पर मैंने बेल पेपर और अनियंस को ऑलरेडी कट किया हुआ था और उसे उस बटर में फ्राई किया है ताकि उसका रॉ स्मेल निकल जाए। इसे आपको सिर्फ पाँच मिनट ही फ्राई करना है। उसके बाद मैंने वापस पैन को थोड़ा सा ग्रीस किया है और यहाँ पर मैंने यूज़ किया है चॉप्ड लहसुन, अदरक और ग्रीन चिल्ली, इसको भी हम हल्का सा सौटे करेंगे ताकि उसका कच्चापन वहाँ से निकल जाए। और यहाँ पर जो मैरिनेशन हमने किया था, हम उसी ही कोर्न्फ्लौर का यूज़ कर रहे हैं, हम अलग से कोर्न्फ्लौर नहीं लेंगे। इसमें मैंने यूज़ किया है one teaspoon soya sauce, one teaspoon green chilli sauce और रेड चिल्ली सॉस मेरे पास अवेलेबल नहीं था तो मैंने स्वीट चिल्ली सॉस यूज़ किया है। आपके पास रेड चिल्ली है तो आप उसका यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर वन टीस्पून मैंने विनेगर का यूज़ किया है। हम इसे में थोड़ा सा पानी डालकर इसे अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि वो एक ग्रेवी क्रिएट होने के लिए एक अच्छा सा पेस्ट बन जाए। आपको ग्रेवी जितनी चाहिए आप उस हिसाब से कोर्न्फ्लौर ऐड कर सकते हैं। और इसे हम डालेंगे अपनी कढ़ाई में और वन बॉयल आने तक हम इसका वेट करेंगे। यहाँ पर मैंने वन टीस्पून सॉल्ट का यूज़ किया है। सॉल्ट आपको आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग यूज़ करना है, क्योंकि जो आप सॉस यूज़ करते हैं, सोया सॉस यूज़ करते हैं, उसमें भी सॉल्ट होता है, तो सॉल्ट आपको केयरफुली यूज़ करना है। और यहाँ पर मैंने थोड़ा सा टमाटो केचप यूज़ किया है। अगर आपको मीठा नहीं चाहिए हल्का सा तो आप इसको स्किप कर सकते हैं, ये टोटल ऑप्शनल है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसमें एक बॉयल आ गया है, तो मैं यहाँ पर अपनी जो वेजीज़ और paneer मैंने रोस्ट किया था वो मैं इसमें डालूँगी और उसे अच्छे से मिक्स करेंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मिक्स करने के बाद एक इसमें अच्छा सा बॉयल आ गया है और हमारा चिल्ली paneer रेडी हो चुका है।
होप कि आपको मेरी ये recipe अच्छी लगी होगी। अगर recipe अच्छी लगी है तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। जल्द ही मिलेंगे नए recipe के साथ। Thank you.